ठाणे के वागले एस्टेट में बीजेपी वागले मंडल के महासचिव प्रशांत जाधव पर बाला साहब शिवसेना पार्टी के पूर्व नगर सेवक ने हमला किया है. इस हमले के बाद बीजेपी कार्यकर्ता काफी आक्रामक है और ये बड़ी संख्या में वागले पुलिस स्टेशन भी पहुंच गए हैं. ये घटना करीब शाम 4 बजे के आसपास में कशिश पार्क में हुई है और जाधव को तुरंत इलाज के लिए ठाणे सिविल अस्पताल में भर्ती कराया गया है. राज्य में जहां एक तरफ भाजपा और शिंदे गुट की सत्ता है, तो वहीं दूसरी तरफ ये बात भी सामने आ रही है कि शिंदे गुट के एक पूर्व पार्षद ने मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के निर्वाचन क्षेत्र में भाजपा के एक पदाधिकारी से मारपीट की है. भाजपा के वागले मंडल के महासचिव प्रशांत जाधव को बाला साहब की शिवसेना शिंदे समूह के पूर्व नगर सेवक विकास रेपले ने उस समय पीट दिया जब वह शुक्रवार की शाम अपने काम से कशिश पार्क जा रहे थे. इस मामले को लेकर वहीं बीजेपी के कार्यकर्ता काफी आक्रामक नजर आ रहे हैं और बीजेपी नेता संजय केलकर और निरंजन डावखरे के साथ तमाम कार्यकर्ता वागले पुलिस स्टेशन पहुंचकर कड़ी कार्रवाई की मांग कर रहे हैं.
कहना चाहोगे आज जो वागले स्टेट पुलिस स्टेशन है यहाँ पे आके आप पुलिस अधिकारियों को जो मिले हैं, तो क्या उनके तरफ से आपको आंसर मिला?
भारतीय जनता पार्टी के सैकड़ों कार्यकर्ता पुलिस स्टेशन में आ चुके हैं। प्रशांत जाधव जो हमारा एक पदाधिकारी कर्मठ कार्यकर्ता है, उसके ऊपर जो जानलेवा हमला हुआ है ये पूर्व नियोजित था और उसके ऊपर केस दर्ज होनी चाहिए, उसकी कार्रवाई तुरंत शुरू होनी चाहिए। इस मांग को लेकर हम पुलिस स्टेशन में आए थे।
और किस प्रकार का आंसर जो है अधिकारियों ने दिया है और इसके आगे की जो कार्रवाई है वो इस तरह से की जाएगी?
जिस ढंग से ये हमला हुआ है तो कोई भी दबाव में न आते हुए अभी उनके जो वहां पे हमले के समय जो वहां उपस्थित थे वो भी आए हैं और उनके माध्यम से स्टेटमेंट लेके कड़ी से कड़ी उनको कार्रवाई जो है वो होनी चाहिए, क्योंकि ये जो हमला हुआ इसमें कुछ तड़ीपार गुंडे भी थे। तो हमारा ये सवाल था कि क्या पुलिस को ये देखा नहीं गया? उन्होंने देखा नहीं। यहाँ पे सीसीटीवी फुटेज आपके सामने है और इसलिए ये कार्रवाई जो है, ये गुनाह जो है वो वहां पे दर्ज होना चाहिए, ये हमारी मांग है और ये उन्होंने कार्रवाई शुरू की है। हमने माननीय पुलिस आयुक्त से भी बात की है और उनके माध्यम से भी वहां पुलिस स्टेशन को निर्देश दिए गए हैं।
इस बारे में आप जो गृह मंत्री है और फडणवीस साहब, इनकी भी आप मिलने वाले हो।
ये जो घटना घटी है इसके लिए भारतीय जनता पार्टी का कोई भी कार्यकर्ता इसको सहन नहीं करेगा। भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता के ऊपर अगर हमला होता है तो एक परिवार करके भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से उसके पीछे खड़ी रहेगी। इसकी बारे में जो घटना घटी है उसकी वरिष्ठों को भी सूचना दी जाएगी।